नमस्कार स्वागा थे अपका इंडिया न्यूस 28 में आईए बात करते हैं राजस्तान की कुछ खास खबरों की राजस्तान के ज्वैपुर में दूसरा फ्री वेक्सिनिशन कैम्प श्रिया कम्यूनिटी के द्वारा श्रिया इमाम बार गाहा बास बदनपुरा में लगाया गया इस कैम्प में 15-18 साल के बच्चों को भी वेक्सिन लगाए गई वहीं कैम्प में 200 से अधिक संख्या में वे जाफर अधिकारी मुकेश कुमार और श्रिया कम्यूनिटी से अकरम हुसेन जैदी अली तकवी रियाज हुसेन रहेबर जैदी शान्त तकवी मौचूत रहेवाई वेक्सिनेशन टीम डी एचपी मोती कटला और यूपी एच्टी रिश्वी गालव नगर ज्रैपुर के दत वद्धान में वेक्सिनेशन केम्प कराया है जैपूर से जाफर अबास तकवी की रिपोट सिया इमाम बाड़ा में जो सिया कम्यूटी द्वारा ये फ्री वेक्सिनेशन केम्प लगाए जारे है उनको सब को धन्यवाद देना चाहता हूं जिसमें रहबर जेदी अली साब पपूभाई वाजने सब लोग इन सब लोग उने आस पास के लोगों को समझा के कम्यूटी आज वेक्सिन लगवाने आए हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इनके वेक्सिनेशन केम्प और ब्लड डोनेशन केम्प लगातार इनके जारी हैं मैं इनको हार्दिक सुब का मनाएं देता हूं इनको शलय कुम्यूटी की जानिप से यह दूसरा केम्माम बार्गा नवाब हमदाशन आबाद बदनफुरे के अंदर लगया गे एह पहला केम्म पन्निकरान में लगया गया तो बहुत सक्से जरा उस ही को देखते हूए आज यहां पर दूसरा केम्म पर लगया लगया गय लिए बड़ों में भी बच्चों में भी बहुत वीर थी दोसों के अधिक करी में वैक्सिन लगी तो इन्शालला इसके उपर और काम आगे जाजी रहेगा किस तरीके साथ आपने इसको मैनेज किया कहां कहां आपने एलान वगरा आया कुछ कर वाका था हमने अपने केंप में सबसे बड़ी बात आजिये रही कि पंदरा से लेके 18 साल के जो बच्चे थे उनमें हमने इस तरह से वरकिंग की कि यहां जो रॉयल ऑक्सफोर्ड अकेडमी है हमारी उसमें उसके जो इंचार्ज हैं प्रिंसिपल हैं अजर साहब उनके थूरू हमने मैसिज फैला हैं उनमें एक अच्छी जागरूपता देखने को मिली और जादर से जादर वैक्सीन उनके लगी है